इस वीडियो के स्पॉन्सर है Tenorshare ReiBoot Pro। दोस्तों iPhone में अलग अलग प्रॉब्लम्स आते हैं, जैसे बूट लूप में अटक गया है, Apple लोगो स्टक है, तो Tenorshare ReiBoot Pro की मदद से आप iOS का सिस्टम रिफ्रेश करके इस प्रॉब्लम को कम्प्लीटली सॉल्व कर सकते हैं। 150 प्लस iOS system issues को आप कर सकते हैं सॉल्व। iOS system repair को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर लीजिए। आपके iPhone में जो भी प्रॉब्लम है iPhone को कनेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे एक क्लिक से आप एंटर कर सकते हैं और एग्जिट कर सकते हैं रिकवरी मोड को। फॉर एग्जांपल जैसे आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक क्लिक से जो है रिकवरी मोड से आप बाहर निकाल सकते हैं। और सपोज यहाँ पे आपका iPhone जो है ये Apple लोगो पे स्टक हो जाता है, तो आप सिंपली अपने पीसी या मैक से उसको कर लीजिए कनेक्ट डेटा केबल के जरिए से और Tenorshare iOS system repair को ओपन कर लीजिए। स्टैंडर्ड रिपेयर और डीप रिपेयर दो ऑप्शन है। स्टैंडर्ड रिपेयर में कोई भी डेटा लॉस नहीं होता है। इस पर यहाँ पे डाउनलोड पर क्लिक कीजिए और स्टैंडर्ड रिपेयर को स्टार्ट कर लीजिए। जो लेटेस्ट फर्मवेयर होगा एप्पल की तरफ से वो डाउनलोड और री इंस्टॉल हो जाएगा आपके iPhone के ऊपर, जिससे आपका iPhone जो है Apple लोगो पे स्टक होने से बाहर आ जाएगा, बूट लूप से बाहर आ जाएगा। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड करके चेकआउट जरूर कीजिए।
हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। अपने iPhone की दुकान सज चुकी है और इसका मतलब ये है कि ये वीडियो जो है ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा सभी iPhone के मॉडल्स जितने भी है सभी का बैटरी रिप्लेसमेंट कॉस्ट, इंडिया के अंदर बैटरी का कॉस्ट, लेबर कॉस्ट, टैक्सेस सभी का मिला जुला के जो कॉस्ट आपको बनता है, फाइनल अमाउंट जो आपको पे करना है वो मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सो गेट रेडी इस वीडियो के लिए जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो और एक भी पॉइंट इसमें जो है मिस मत करना। कौन सी आपकी बैटरी आपको मिलने वाली है, apple store पे क्या प्राइस है और बाहर क्या प्राइस है, सारे डिटेल्स जो है मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। So let's begin with the video. सबसे पहली बात दोस्तों, कौन से आईफोन्स जो है एलिजिबल है out of warranty battery replace करवाने के लिए। With in warranty battery replacement का वीडियो नहीं है, क्योंकि ये जो नए आईफोन्स है iPhone 12 सीरीज के और iPhone 13 सीरीज के, ये अभी भी वारंटी में है, इनकी वारंटी अभी भी एक्सपायर नहीं हुई है। आपने अगर पहले सेल में पहले दिन पे भी जो है iPhone 12 सीरीज का कोई मॉडल लिया होगा तो आपकी वारंटी अभी भी बाकी रहेगी। तो वारंटी में अगर आपको iPhone की बैटरी रिप्लेस करवानी है तो जाके आप apple store पे बात कर सकते हैं, जहाँ पे उनका सर्विस सेंटर होता है, और वहाँ पे अगर आपको कोई तकलीफ है तो अपना Phone सबमिट करके चेक करवा सकते हैं। और अगर आपका Phone में बैटरी ड्रेन हो रही है तो वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेसमेंट करके देंगे, आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं। ये उन मॉडल्स के लिए है जिन पे वारंटी हो चुकी है खत्म और विलिंगली आप जाके जो है बैटरी चेंज करवाना चाहते हैं। तो आज हम लोग इसके अंदर कवर करने वाले हैं iPhone SE जो पुराना वाला है, 2016 वाला, iPhone 6s, iPhone SE, वहां से लेके तो iPhone SE 2 तक जो कि 2020 में एप्पल ने लॉन्च किया था। अब यहाँ पे दोस्तों आपके iPhone के बैटरी में, बैटरी हेल्थ में जाके अगर आप देखेंगे आपको सर्विस लिखा रहा है या हो सकता है बैटरी हेल्थ जो 80% हो गई है, 70% हो गई है, तो इस केस में आपको बैटरी रिप्लेस करवानी चाहिए। लेकिन इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, सर्विस लिखा आएगा तो जरूर करवानी चाहिए। लेकिन अगर आपको 70% दिख रहा है लेकिन आप सेटिस्फाइड हो अपनी बैटरी से, जो बैटरी बैकअप आपका Phone आपको दे रहा है, तब आपको रिप्लेसमेंट नहीं करवाना चाहिए। बहुत ज़्यादा ड्रेन हो रहा है तब जाके रिप्लेस करवा लीजिए, आपको डेफिनेटली सुपीरियर बैटरी लाइफ मिलेगी और अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। अब यहाँ पे दोस्तों दो बैटरीज के प्राइस मैं आपको बताने वाला हूँ। एक है ऑफिशियल apple store से अगर आप रिप्लेस करवाते हो तो, और दूसरी है apple store के बाहर से जहाँ पे आप ओरिजिनल iPhone की बैटरी जो है रिप्लेस करवा सकते हैं। ये मैंने जो प्राइसिंग है, एक तो apple store से निकाला, दूसरा सेल बडी स्टोर से निकाला। अब सेल बडी वालों के पास एप्पल की ऑफिशियल बैटरी जो है, ओरिजिनल बैटरी कहाँ से आएगी, क्योंकि एप्पल जो है अपनी बैटरीज को अंडर एप्पल ब्रांडिंग बाहर सेल नहीं करता है। तो एप्पल का जो भी रिप्लेसमेंट पार्ट है वो आपको एप्पल के स्टोर पे ही मिलेगा, बाहर कहीं नहीं मिल सकता। तो यहाँ पे मैंने उनसे सवाल पूछा तो उन्होंने मुझे बताया कि ये जो बैटरीज ये लोग रिप्लेस कर रहे हैं ये फॉक्सकॉन की बैटरी है। अब फॉक्सकॉन कौन है? फॉक्सकॉन जो है एप्पल के लिए आईफोन्स बनाता है, आईफोन्स के पार्ट बनाता है। तो यहाँ पे फॉक्सकॉन जो है इन बैटरीज को बाहर सेल करता है, जहां से इन्होंने ये बैटरीज को खरीदा है, इसलिए इनका प्राइस भी कम है। और ये लोग क्लेम करते हैं कि बैटरीज ओरिजिनल है और उस पर warranty भी देते हैं और apple store पे तो आपको warranty मिलेगी मिलेगी। अब यहाँ पे दोस्तों बैटरी के अंदर डिफरेंस समझ में आया कि एप्पल के ऑफिशियल स्टोर पे जाके जब आप रिप्लेस करवाते हैं तो ओरिजिनल iPhone की एप्पल की बनाई हुई बैटरी आपको मिलती है। अब एप्पल के लिए कोई और बनाता है लेकिन ब्रांडिंग वहां पे एप्पल की होगी, और बाहर से आप कहीं से डलवाते हैं तो आपको डुप्लीकेट बैटरी भी मिल सकती है। और सेल बडी वालों का क्लेम है कि उनके पास जो है फॉक्सकॉन की बैटरी है जो कि ओरिजिनल बैटरी ही है, यानी कि जो ओरिजिनल मैन्युफैक्चरर है एप्पल के स्पेयर पार्ट्स का और आईफोन्स का, उससे उन्होंने बैटरी लिया है। अब अगली चीज पे आ जाते हैं दोस्तों कि यहाँ पे warranty के अंदर आपको क्या डिफरेंस देखने मिलेगा। एप्पल के ऑफिशियल स्टोर पे जाके जब आप अपने iPhone की बैटरी करवाते हो रिप्लेस, सपोज आप गए और अपना iPhone SE 2 या iPhone 6s ले जाके वहां पे बैटरी रिप्लेस करवाई आउट ऑफ warranty, पैसे देकर, जो कि आगे आपको मैं बताने वाला हूं, तो आपको apple store के तरफ से मिलती है 90 डेज की warranty. 90 डेज की warranty यानी कि तीन महीने की warranty. ये तीन महीने की warranty जो होती है दोस्तों, इसके अंदर बैटरी हेल्थ का ड्रॉप होना क्लेम नहीं होता है, ना सेल बडी वाले देंगे ना एप्पल के ऑफिशियल स्टोर वाले देंगे। यहाँ पे जो चीज क्लेम आप कर सकते हैं वो है बैटरी ड्रेन। अगर बहुत ज्यादा बैटरी ड्रेन हो रहा है और आप सेटिस्फाइड नहीं हो अपने नई बैटरी से तो जाके आप क्लेम कर सकते हो और वो लोग चेक करके आपको एक और नई बैटरी डाल के देंगे। या फिर बैटरी रिप्लेस करने के टाइम पे कोई अगर पार्ट उनकी तरफ से जो है ख़राब हो जाता है और आप उसको ले जाके बताते हो तो उसकी भी warranty आपको उनकी तरफ से मिलेगी, क्योंकि वो लोग उसके ऊपर रिपेयर कर रहे हैं तो उनका काम बनता है कि आपके फ़ोन की warranty आपको देना। और फॉक्सकॉन की बैटरी जो सेल बडी पे है उसके बारे में जो बताने वाला हूं, उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि ये वन ईयर की warranty देते हैं और वन ईयर की warranty ये भी बैटरी के ऊपर देंगे, यानी कि बैटरी अगर बहुत ज़्यादा ड्रेन हो रही है, कुछ प्रॉब्लम आपको आ रही है, तब जाके आप जो है क्लेम कर सकते हैं, लेकिन आप बैटरी की हेल्थ से रिलेटेड कोई क्लेम यहाँ पे भी नहीं कर पाएंगे apple store जैसा ही। अब यहाँ पे दोस्तों जो क्लेम प्रोसेस है इसमें भी डिफरेंस है। सेल बडी की जो warranty है वो सिर्फ सेल बडी पे ही क्लेम आप कर सकते हो, यानी कि उनसे अगर आपने बैटरी रिप्लेस करवाई, अगर आप दिल्ली में रहते हो तो आपको या तो खुद आना पड़ेगा या फोन को उनके पास भिजवाना पड़ेगा warranty क्लेम करने के लिए। लेकिन apple store पे करने पे ऐसा नहीं है, आप कहीं भी इंडिया के अंदर apple store पे जाके बैटरी रिप्लेस करवाते हो तो पैन इंडिया आपको पूरे इंडिया में कहीं भी किसी भी apple store पे जाके आप warranty क्लेम कर सकते हो। यानी कि अगर अपने मुंबई में बैटरी रिप्लेस करवाई है apple store पे जाके तो आप दिल्ली में भी जाके जो है उसकी warranty क्लेम कर सकते हैं, लेकिन सेल बडी का ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, आपको उनको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा और उनका स्टोर सिर्फ और सिर्फ मुंबई में ही है। अब प्राइसिंग बताने के पहले दोस्तों एक और बात बता देता हूं जो आप में से बहुत लोगों का सवाल होता है कि जो फोन एप्पल के आते हैं वाटर प्रूफिंग के साथ या आईपी रेटिंग के साथ, वाटर रेजिस्टेंस के साथ, जैसे iPhone SE 2 हो गया या फिर हो सकता है iPhone 11 सीरीज का कोई फोन हो, iPhone 11 प्रो मैक्स हो, iPhone 11 हो, 10R हो, ये सब फोन्स आते हैं वाटर प्रूफिंग के साथ। तो इनकी वाटर प्रूफिंग का क्या, बैटरी रिप्लेस तो ऐसे ही नहीं हो जाएगी कि यहाँ से जो है लाइटनिंग पोर्ट से बैटरी अंदर घुसाई और पुरानी बैटरी निकाल दी, ऐसा नहीं होने वाला। आपके Phone का बैक पैनल खोला जाता है, बैटरी निकाली जाती है और फिर से उसको सील किया जाता है। तो apple store का जितना मुझे पता है वो लोग एप्पल का जो ओरिजिनल गैस्केट आता है, जो सील आती है, वो सीलेंट का इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पे आपके iPhone की जो वाटर प्रूफिंग है वो फिर से इंटैक्ट हो जाती है। और मैं ऐसे समझता हूँ कि सेल बडी वाले भी ऐसा करते होंगे, but I am not sure about that. You will have to ask them कि भाई हमारे Phone की जो वाटर प्रूफिंग है उसका क्या होने वाला है, क्या आप वही सीलेंट इस्तेमाल करते हो जो एप्पल ऑफिशियली अपने फोन्स के अंदर इस्तेमाल करता है या फिर कोई और करते हो, उसके ऊपर भी आपका डिसीजन जो है वो बेस्ड हो सकता है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना दोस्तों, जो ओरिजिनल iPhone आपका आता है फैक्ट्री फिटेड, उस टाइप की जो सील है, फिट एंड फिनिश है, वो आपको हो सकता है apple store पे भी देखने ना मिले। अगर अच्छे तरीके से वर्कमैनशिप की गई तो वहां पे आपको मिल सकती है। लेकिन मेरे साथ बुरा एक्सपीरियंस हो चुका है जहां पे मैंने एक apple store पे अपना iPhone 10 दिया था, उसका स्पीकर रिप्लेस करवाने के लिए उन्होंने जब उसको सील किया तो इतना बुरी तरह से सील किया कि उस iPhone 10 का जो बॉटम का स्पीकर है उसमें से वो ग्लू बाहर आने लगा था और Camera पे भी जो है फ्रंट फेसिंग कुछ मार्क्स थे। उसका डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया था उनका कंप्लीट एक्सपोज का, वो यहाँ पे आपको आई बटन पे मिल जाएगा, उसको जाके चेकआउट आप कर सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा क्या प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ सकती है। तो अब आ जाते हैं दोस्तों प्राइसिंग के ऊपर। तो सबसे पहले मैं आपको एप्पल की ऑफिशियल प्राइसिंग बता देता हूँ बैटरीज की, और इस प्राइसिंग के अंदर बैटरी का कॉस्ट भी इंक्लूडेड है, बैटरी की वारंटी भी इंक्लूडेड है, बैटरी लगाने का लेबर कॉस्ट भी इंक्लूडेड है और सारे टैक्सेस इंक्लूडेड है। आपको ये पैसे देना है और आपके iPhone की बैटरी रिप्लेस करके वो देंगे। टाइम कितना लगेगा, मोस्ट प्रॉब्ली सेम डे ही हो जाता है, एक दो घंटे में, तीन चार घंटे में ये काम आपका जो है करके आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो आपकी स्क्रीन में नजर आ रहा है ये है एप्पल की ऑफिशियल प्राइसिंग। iPhone SE से लेके iPhone 8 प्लस के लिए जो है सारे प्राइसिंग सेम है। तो पुराने से पुराना iPhone जो यहाँ पे iPhone SE, iPhone 6s, 6s plus, कोई भी iPhone हो, इसके बाद आ गया iPhone 7, 7 प्लस और 8 और 8 प्लस, इन सभी के लिए प्राइसिंग सेम है विच इज 3500 रुपीज। तो यहाँ पे ये पैसा देके आप एप्पल से ऑफिशियली जो है ये बैटरी का रिप्लेसमेंट करवा सकते हैं। अब ये बात होगी दोस्तों iPhone 6s, SE, 8, 8 plus, 7, 7 plus की, लेकिन इसके बाद के आईफोन्स का क्या? तो इसके बाद के जो आईफोन्स है दोस्तों उनके भी नाम बता देता हूं, उनकी प्राइसिंग बता देता हूं। iPhone 10s, iPhone 10s Max, iPhone 10, iPhone 11, iPhone 10R, iPhone 11 Pro और iPhone 11 Pro Max, इन सभी आईफोन्स के लिए जो बैटरी का कॉस्ट है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट है, वो रहेगा फाइव थाउजेंड रुपीज एप्पल के ऑफिशियल स्टोर्स के अंदर। तो वहां पे जाके आप पांच हजार रुपए देके इन सभी आईफोन्स की बैटरी रिप्लेस करवा सकते हैं। तो iPhone 10 से पुराने वाले जितने भी मॉडल्स हैं उनकी साढ़े तीन हजार है और iPhone 10 से लेके iPhone 11 Pro Max तक जितने भी मॉडल है सबकी कीमत है फाइव थाउज़ेंड रुपीज। अब इसके बाद दोस्तों आ जाता है एक मॉडल जो है iPhone SE two, iPhone SE two या iPhone SE 2020, इसकी बैटरी रिप्लेसमेंट कॉस्ट आपको एप्पल के स्टोर में मिलेगी साढ़े तीन हजार रुपए। अब यहाँ पे आपको सेलबडी वालों की प्राइसिंग बता देता हूँ जो कि फॉक्सकॉन की बैटरी की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि iPhone SE की जो प्राइसिंग है पुराने वाले की इनके पास वो है हजार रुपए, और उसके बाद iPhone 6s से लेके तो iPhone 8, 8 प्लस तक जो प्राइसिंग है वो पंद्रह सौ रुपए है। उसके बाद आता है iPhone 10 जिसकी प्राइसिंग इनके पास दो हजार रुपए है, और उसके बाद की जो मॉडल्स है उन सभी की प्राइसिंग जो है 2990 यानी कि तीन हजार रुपए पकड़ के चलो। और इनके पास iPhone SE 2 की जो बैटरी है उसकी कीमत है ढाई हजार रुपए। तो यहाँ पे तकरीबन जो है हजार रुपए से लेके दो हजार रुपए का डिफरेंस है। आप बाहर से बैटरी रिप्लेस करवाएंगे या फिर एप्पल के ऑफिशियल स्टोर से। तो सारे प्रोज एंड कॉन्स, सारे बातें जो है मैंने आपको बता दिया। अब आपको कहां से रिप्लेस करवाना है वहां से आप बैटरी रिप्लेस करवा सकते हैं अगर आपको जरूरत है तो, और नहीं है तो फिर तो कोई बात रहती नहीं है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना दोस्तों, जहां से भी आप बैटरी रिप्लेस करवाओ या तो एप्पल के ऑफिशियल स्टोर से कराओ, जो कि सबसे बेस्ट होता है कि वहां पे आपको ओरिजिनल चीज मिलने की पूरी गारंटी है, वारंटी है, आपको पीस ऑफ माइंड रहेगा। और बाहर से भी कहीं कराते हो तो जरूरी नहीं है आप सेलबडी से ही कराओ, आपके लोकल एरिया में जो रेप्यूटेड कोई रिपेयर वर्कशॉप है वहां से भी आप करा सकते हैं। डिपेंड करता है, हो सकता है आपने कोई पुराना iPhone SE जो है सस्ते में लिया होगा, सात आठ हज़ार नौ हज़ार में लिया होगा, आप जाके थोड़ी ना आप उस पर ढाई तीन हज़ार रुपये की बैटरी डलवाएंगे, तो ऐसा नहीं है। इसलिए आप हो सकता है बाहर से दिलवाए, लेकिन मेक श्योर कि बैटरी अच्छी हो, क्योंकि अगर नॉन ऑफिशियल बैटरी रहेगी, ओरिजिनल बैटरी नहीं रहेगी, तो आपका Phone फट भी सकता है, उसके अंदर कुछ भी हो सकता है। तो पैसे से ज़्यादा अहमियत आपको जो है अपनी जान को देनी चाहिए और उस हिसाब से ही आपको डिसीजन लेना चाहिए। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। सारे आईफोन्स की बैटरी रिप्लेसमेंट कॉस्ट मैंने आपको बता दिया, और जो नए आईफोन्स है वो अभी भी वारंटी में है, तो जब उसकी वारंटी खत्म होगी, उसकी battery replacement out of warranty शुरू हो जाएगी, तो उसकी भी कॉस्टिंग हमको मिल जाएगी, वो किसी और वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.